नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आए हैं मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पर दोस्तों गौतमपुरा के पास बछोड़ा गांव पड़ता है। आइए जानते हैं किस प्रकार से एक सफल डेयरी फार्मर अपना डेयरी फार्म संचालन करते हैं, कहाँ से काऊ खरीदी है, कितनी बफेलो है, कितना मिल्क का प्रोडक्शन हो रहा है और कितने समय से ये dairy farming करते आ रहे हैं। तो आज आइए हमारे साथ सर जुड़े हैं, जानकारी लेते हैं। नमस्कार सर, क्या नाम है अपना?
आनंद सिसोदिया,
आ, सर ये बताएं एड्रेस क्या है यहाँ का?
देपालपुर तहसील, इंदौर जिला, बछोड़ा गांव, मध्य प्रदेश का पहला निर्मल ग्राम।
जी। अच्छा
जी।
अच्छा, बहुत बढ़िया। आ, सर ये बताएं कितना पुराना डेयरी फार्म है ये?
ये सर कम से कम पाँच सात साल पुराना डेयरी फार्म है।
पाँच साल साल पुराना डेयरी, सात साल हो चुके हैं।
पाँच सात साल हो चुके हैं।
कितने पशु से शुरुआत की थी आपने?
दो छोटी केड़ियों से स्टार्ट किया था।
अच्छा, दो काफ हीपर से स्टार्ट किया था आपने।
जी, ईपर से स्टार्ट किया था।
तो फिर धीरे धीरे क्या विचार आया मन में कि आप dairy farming में आए?
धीरे धीरे अच्छा लगा। पहले सीखे दो रिपर से, हीपर से, फिर धीरे धीरे पसंद आया।
हाँ जी,
उनकी काफ आई, मेल कॉप फीमेल कॉप, उनसे ही उनकी बच्चियाँ तैयार हो गई और उनसे ही धीरे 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 करते करते बढ़ता गया।
हाँ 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 हाँ। अच्छा दोस्तों, जैसा कि सभी लोगों को आपको पता है कि हमारी जो लक्ष्मी गौ सेवा संस्था उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में हमने जो शुभारंभ की है दोस्तों, यहाँ पर लगभग हमने चार एकड़ ज़मीन जो निसहाय गाय, जो बेसहारा गाय होती है, जो सड़कों पर घूमती रहती है, उन्हें खाने की, हरे चारे की सभी प्रकार की व्यवस्था है। हमारी dairy solution by Satish की टीम और लक्ष्मी गो सेवा संस्था के नाम उज्जैन से हम लोगों ने जो प्रारंभ की है, उस दोस्तों हम लोगों ने डिसाइड किया है कि जितने भी उज्जैन डिस्ट्रिक्ट के अंदर लगभग हम लोगों ने एक हज़ार गोवंश और गायों के लिए मेडिकल और उन्हें किस प्रकार से हॉस्पिटल की व्यवस्थाएं दी जाए, गाय हमारी जो Bharat की धरोहर है उसको किस प्रकार से हम बचा सकते हैं, एक छोटी सी पहल हमारी टीम के माध्यम से की गई है। तो आप भी अपनी सहायता राशि हमें इस प्रकार से भेज सकते हैं और अपनी गायों के प्रति आप गो रक्षा में, गो सेवा में भेज सकते हैं। दोस्तों स्क्रीन पर दिए गए नंबर जो कि चल रहा है, हमारी गायों की सहायता के लिए आप हरा चारा, सूखा चारा, उनके खलियाँ, उनकी मेडिसिन, उनकी दवाइयाँ और उनके रहने खाने की व्यवस्था हमने किस प्रकार से की है चैनल के माध्यम से। दोस्तों आप अपनी राशि कुछ भी जो आपसे लगता हो आप उसमें भेंट कर सकते हैं और हमारे दिए गए नंबरों पे आप मैसेज करके अपना नाम, अपना पता, अपना एड्रेस भेज सकते हैं, ताकि हम अपने जितने भी गौ सेवक हैं, गौ रक्षक हैं, उनके बीच में हम उनका नाम ले सकें, हम पूरी दुनिया को या पूरे संसार को बता सकें कि किस प्रकार से हमारे बीच में, हमारे Bharat के अंदर गौ रक्षक हैं, गौ सेवक हैं, जो कि सनातन के लिए, हमारी गायों को बचाने के लिए अपनी राशि इस प्रकार से भेजी हुई है। तो दोस्तों आप इस छोटी सी मुहिम का हिस्सा बने, गायों की रक्षा का हिस्सा बने और आप इसमें अपनी जो भी इच्छा अनुसार सहायता राशि आप हमें भेंट कर सकते हैं, प्रदान कर सकते हैं। दोस्तों, दिए गए स्क्रीन पर नंबर दिए गए हैं, इस पर आप डाल सकते हैं और अपनी सहायता गायों के प्रति कर सकते हैं। धन्यवाद। अगर आज प्रेजेंट की बात करें तो कितने एनिमल है आपके पास? सारे छोटे बड़े मिलाकर
छोटे बड़े सब मिला के करीब साठ साठ से पैंसठ जानवर है टोटल।
साठ से पैंसठ जानवर हैं।
जी।
हाँ सर, ये बताएं कि कितनी बफेलो और कितनी काऊ है?
करीब अठारह बीस बफेलो है और बीस काऊ है।
जी। अच्छा, दोनों फिफ्टी फिफ्टी है।
फिफ्टी फिफ्टी।
हाँ सर, ये बताएं कि जैसा आपने बताया कि आ, टोटल मिला के साठ एनिमल हैं, तो ये बताएं कि अभी दूध कितना हो रहा है, मिल्किंग में कितने हैं?
मिल्किंग में कम है, गाभिन में ज़्यादा है।
अच्छा, कितनी काऊ मिल्किंग में है अभी?
जी। आ, करीब काऊ है दस से बारह काऊ मिल्किंग में है।
अच्छा, और buffalo?
buffalo आठ से दस buffalo.
अच्छा आ, सर ये बताएं कितना प्रोडक्शन हो रहा है पर डे का?
पर डे का हो रहा है करीब ढाई सौ लीटर।
ढाई सौ लीटर हो रहा है।
ढाई सौ लीटर
आ, सर ये बताएं कि दोनों टाइम का ढाई सौ लीटर हो रहा है, क्या रेट में सेल हो रहा है?
दोनों टाइम। ये हो रहा है तिरपन रुपये।
तिरपन रुपये में। कहाँ पर करते हैं?
इंदौर।
इंदौर करते हैं।
जी।
हाँ सर, बिल आपका जैसे दस दिन में आता है या मंथली आता है?
मंथली आता है।
मंथली आता है।
मंथली।
जैसा आपने बताया कि ढाई सौ लीटर पर डे का होता है, तिरपन रुपये लीटर दूध जाता है, तो एवरेज इन महीने की बात करें तो कितने का बिल बन जाता है आपका?
जी। करीब बन जाता है ये साढ़े तीन से पौने चार लाख रुपए का
अच्छा, साढ़े तीन से चार लाख के बीच में हो जाता है।
हो जाता है।
आ, सर ये बताएं कि जैसे आपने बताया साढ़े तीन चार लाख का बिल हो जाता है, जिसमें सूखा चारा, हरा चारा, खलियों का खर्चा, लेबर की कॉस्ट, अगर हम साढ़े तीन चार लाख में से बात करें खर्चे की तो कितना आ जाता है आपको?
करीब साठ पैंसठ परसेंट खर्च बैठ जाता है। जी।
अच्छा, पैंसठ परसेंट भेज, तीस पैंतीस परसेंट बचता है।
पैसे बैठ बचता है।
हाँ सर, इतने बड़े फार्म को चलाने में कितने लोग काम करते हैं, कितनी लेबर रखी है आपने?
अभी फ़िलहाल तीन लेबर है, एक लेबर और आने की है।
जी। अच्छा, प्रॉपर काम हो जाता है?
जी। हाँ, थोड़ी सी आफत पड़ती है।
अच्छा, दूध जो है वो मशीनों से निकलता है या हाथों से?
गाय का दूध मशीनों से निकलता है और भैंसों का हाथ से।
हाँ, हाथ से निकलता है।
जी।
हाँ सर, ये बताएं कि अभी आप जैसे मिल्किंग में आपके पास हाई सबसे ज़्यादा दूध देने वाली भैंस जिसका रिकॉर्ड आपको पता हो?
ऐसा तो कोई रिकॉर्ड पता किया नहीं है।
अच्छा, जाफराबादी में कितनी है आपके पास?
जी। दो है।
क्या रिजल्ट है उनका?
बहुत अच्छा रिजल्ट है।
मुर्रा से?
मुर्रा से अच्छा है।
अच्छा है।
अच्छा है।
कहाँ से खरीदी थी आपने?
गुजरात से।
और मुर्रा कहाँ से खरीदी आपने?
मुर्रा अपन ने मारवाड़ देपालपुर का जो अपना हाट लगता है, अपना राजस्थान से जो भैंसें आती हैं वहाँ से।
अच्छा। अच्छा, और ये जो गाय हम एचएफ देख पा रहे हैं आपके पास कुछ ब्रीड में भी है, तो ये कहाँ से खरीदी आपने?
जी। जी, ये मैं लुधियाना से ख़रीद के लाया हूँ, कालू जी पाजी के।
अच्छा। अच्छा, कितना समय हुआ है?
ये अभी दो चार दिन हुए हैं।
और कोई बीमार बीमार किसी प्रकार की कोई समस्या अभी?
अभी एक गाय की समस्या है, बाकी कोई समस्या नहीं है, बाकी सब स्वस्थ है।
बाकी सब ठीक है। अच्छा, हाँ सर, ये बताएं वहाँ पर जैसे आप गए थे तो प्रॉपर में जो वाजिब दाम है जो आपने यहाँ से बात की थी वही रेट लगा है?
वही का वही रेट लगा है, बिल्कुल वही रेट लगा।
वही रेट लगा है। आ, सर ये बताएं कि अभी आप खलियों में क्या दे रहे हैं, कितने प्रकार के राशन दे रहे हैं अभी?
तीन प्रकार के राशन दे रहे हैं।
जी।
जो बाजरा जो आता है वो पका के उबाल के और खली देते हैं गल, गला के भिगो के और वो गोदरेज की पशु आहार समृद्धि।
हाँ हाँ। उबाल के देते हैं। हाँ हाँ। अच्छा, और? पशु आहार देते हैं। सर ये बताएं, अगर 10 लीटर सुबह 10 लीटर शाम को एनिमल दूध देता है तो उसको कितना देते हैं एक टाइम का फीड, एक टाइम का दाना?
दस लीटर अगर दूध दे रही है तो उसका लीटर का आधा, मतलब कि 500 ग्राम पर लीटर, पर लीटर और एक किलो उसके शरीर का body weight maintain के लिए।
हाँ। अच्छा, 500 ग्राम। पाँच, अच्छा, body weight maintain के लिए। हाँ, तो सर ये बताएं कि अभी आप जैसे चार प्रकार के फीड दे रहे हैं तो इनको भिगो के देते हैं सभी को?
दो दो भिगो के जा रहा है, बाकी वो जो पशु आहार है वो सूखा जा रहा है।
अच्छा।
जी।
हाँ सर ये बताएं कि अभी जैसे आप पाँच सात सालों से dairy farming चला रहे हैं तो किसी प्रकार की कोई गंभीर समस्या जैसे थनैला, मिस्टाइटिस या फीवर हुआ या लंपी आया था, किसी प्रकार की कोई गंभीर समस्या जो आपको देखने को मिली हो फार्म पर?
गंभीर समस्या मिली थी, वो हाई टेम्परेचर 105-7 टेम्परेचर आने के बाद पशु चले गए, बहुत सारे, बहुत सारे चले गए।
जा कौन सी? अच्छा जी। ओ हो हो तो फिर उसके लिए क्या करते हैं आप?
उसके लिए फिर डॉक्टर से सलाह, धीरे धीरे एक्सपीरियंस बढ़ता गया, बढ़ता गया।
बढ़ता गया।
बिल्कुल।
सर ये बताएं कि जैसे हमारे एमपी में तो ये धारणा है कि dairy farming में लोगों की ज़मीनें बिक जाती है, इसमें कुछ नहीं मिलता है और dairy farming लॉस का बिजनेस है, तो किस प्रकार से आप देखते हैं, सात सालों से आप इस बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, तो आप किस दृष्टिकोण से देखते हैं, आपका प्रैक्टिकली और आपका खुद का अनुभव क्या कहता है?
खुद का अनुभव तो ये बोलता है, कोई भी अगर नया डेयरी फार्म करता हो तो स्टार्टिंग में बहुत सारी समस्या आती है, उससे घबरा के अगर बंद कर दिया तो फिर डेयरी फार्म का कोई मतलब नहीं।
जी। अच्छा। हाँ हाँ। कोई मतलब नहीं है,
उससे घबरा के बंद नहीं करना है, कम से कम आठ दस साल तक उसको चलाना है, तो अपने आप फिर आ, उसका मुनाफा दिखने लग जाएगा।
चलाना है, रन करने लगेगा।
बिल्कुल
अच्छा सर ये बताएं कि अभी आप जैसे इतने सालों से डेयरी फार्म चला रहे हैं तो हमारे Bharat के नए युवा यदि dairy farming करना चाहते हैं या नए लोग डेयरी फार्म से जुड़ना चाहते हैं तो शुरुआत में कितने पशु लाए, किन किन बातों का ध्यान रखें और dairy farming में आए या ना आए, इतने दिनों का अनुभव क्या कहता है आपका?
आना चाहिए और नए जनरेशन को तो आना ही चाहिए।
अच्छा। अच्छा।
और नए अच्छे अच्छे जो आ रहे हैं ब्रीडर, उन जो आर सीमन आ रहे हैं जो अच्छे अच्छे, उनका इस्तेमाल करके और अच्छे ब्रीड के लेके और चालू करना चाहिए।
जी बिल्कुल, सीम सीमन आ रहे हैं, उनका इस्तेमाल करें। बहुत अच्छी बात कही दोस्तों सर ने कि आप यदि हम लगभग अभी छठ दूसरी तीसरी जनरेशन पे एमपी में काम कर रहे हैं, दसवीं ग्यारहवीं जनरेशन जो है हरियाणा पंजाब में आ चुकी है। यदि आप नए अपने आप को अपडेट करेंगे, डेयरी फार्म को अपडेट करेंगे, नए सीमल अच्छी ब्रीड पे काम करेंगे तो आपका डेयरी फार्म बिल्कुल लॉस में नहीं जाएगा, प्रॉफिट में चलेगा। और किसी भी अच्छे फार्मर से आप स्टडी करें, किसी डेयरी फार्म पर ट्रेनिंग लें, उसके बाद अपने डेयरी फार्म की नींव रखें। दोस्तों यदि आप डेयरी फार्म में सक्सेस होना चाहते हैं तो हमेशा तीन बातों का ध्यान रखें। सबसे पहले अच्छी ब्रीड का चयन करें, अच्छी ब्रीड के साथ अच्छी फीडिंग का चयन करें। यदि हमारी अच्छी ब्रीड है और फीड अगर बैलेंसिंग राशन नहीं दिया हमने तो भी मिल्क का प्रोडक्शन नहीं आता है। तो दोस्तों अच्छी ब्रीड के साथ अच्छी फीड का चयन करें। तीसरा है अपने दूध की मार्केटिंग। आप अपने दूध की मार्केटिंग भी अच्छे से करें ताकि आपका सही मूल्य उचित दाम मिल पाए। और चौथा अगर हम देखते हैं तो डेयरी फार्म की साफ़ सफाई मेंटेन हो, जिससे पशु को किसी प्रकार का कोई बैक्टीरिया ना हो, थनैला ना हो, कोई इन्फेक्शन ना हो, किसी प्रकार का कोई संक्रमण ना हो। हाँ तो सर ये बताएं कि अभी आप इस डेयरी फार्म को आगे कितना और बढ़ाना चाहते हैं?
मेरी इच्छा तो बहुत बड़ा करने की है।
हाँ हाँ बिल्कुल
भगवान से यही प्रार्थना है कि बड़ा ही हो, बहुत बड़ा करने की इच्छा है।
बिल्कुल होना भी चाहिए। अगर आप इस प्रकार से मेहनत कर रहे हैं, सभी पशुओं का आप ध्यान रखते हैं और हर चीज़ का बराबर मेंटेन करते हैं तो आपका डेयरी फार्म स्वतः ही ऊपर जाएगा।
बिल्कुल। जी, ऊपर ही।
सर ये बताएं कि अभी जैसे आप नई काफ तैयार करते हैं, बच्ची तैयार करते हैं, तो किस प्रकार से डाइट प्लान रहता है, दूध देना, उसको फीडिंग देना, कुछ थोड़ा सा बताएंगे?
उसके लिए तो स्टार्टिंग में तो उसको दूध अच्छा पिलाना चाहिए।
जी, कितने दिन तक?
आ, कम से कम महीने भर तक।
अच्छा,
महीने भर तक आ, कम कम फिर उसको थोड़ा सा और बढ़ाना मतलब बॉडी वेट के हिसाब से बढ़ाते रहे।
बॉडी वेट के हिसाब से बढ़ाते रहें। थ्री मंथ तक दूध देना है उसके साथ, और
फिर बिल्कुल बिल्कुल। उसके साथ में फिर अपनी फ़ीड का फ़ीड भी उसके साथ में चालू कर देना चाहिए।
काफ स्टार्टर भी चालू कर देना है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और हरा चारा, सूखा चारा?
हरा चारा देना चाहिए ना हरा और सूखा दोनों दोनों दोनों।
अच्छा, हरा और सूखा दोनों। सर ये बताएं, अभी आप आपके पास जैसे हमने गोडाउन देखा, अभी कितने बाई कितने में बना है?
ये करीब साठ बाई सौ।
साठ बाई सौ का बना है।
जी।
कितना आपने स्टॉक किया है?
छः सौ कुंटल।
पूरे साल के लिए हो जाता है काम?
पूरे साल के लिए नहीं होता, गोडाउन छोटा पड़ रहा है।
छोटा पड़ रहा है।
जी।
और हरे में क्या देते हैं सर आप?
हरे में बाजरे की कुटी
तो बारह महीने अवेलेबल हो जाती है?
बारह महीने नहीं हो पाती है, वो एक नुकसान है।
जी, अच्छा,
बारह महीना हरा देना चाहिए।
हरा देना चाहिए।
जी।
तो उसके लिए सर आप साइलेज पे जा रहे हैं या फिर आप आपका खुद का?
साइलेज की मैंने बात करी है, साइलेज मंगवा के ट्रायल करना है एक बार।
जी बिल्कुल बिल्कुल करें सर।
बिल्कुल।
उससे उसमें क्या है, न्यूट्रिशन की मात्रा हरे में ज़्यादा होती है, उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है, जिससे मिल्क का प्रोडक्शन ज़्यादा आता है, पशुओं का बॉडी स्ट्रक्चर भी अच्छा रहता है।
जी जी।
दोस्तों देखा आपने किस प्रकार से एक सफल डेयरी फार्मर जिन्होंने सात साल के अंदर लगभग साठ पशु किए हैं और बहुत अच्छी तरीके से अपना डेयरी फार्म चलाते हैं। सर आपने समय निकाला है, हमारे दर्शकों को इतनी अच्छी जानकारी दी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी सर, धन्यवाद।